हाय, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो हम बात करेंगे pfms पोर्टल पे सैलरी की प्रोसेस कैसे देखते हैं। और सबसे बड़ी थिंग्स, कभी-कभी कुछ लोगों की सैलरी इनिशिएटेड दिखाती है। तो इनिशिएटेड क्या है, एक्नॉलेज क्या है, पेंडिंग क्या है, इन सब ऑप्शन पे आज हम बात कर लेते हैं। कैसे देखा जाता है, कैसे चेक किया जाता है और क्या प्रोसेस, इस सबको क्लियरली pfms पोर्टल को ओपन करके वहां से हम देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं, और वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो बेसिकली ये स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं फटाफट कि किस तरह से हम अपने गाँव की और अपनी सैलरी को हम चेक कर सकते हैं कि हमारे पोर्टल पे दिख रही है या नहीं। तो एक बात यहाँ पे आती है, Panchayat Sahayak को एम्प्लॉइज में या रेजिडेंस में कहाँ फीड करना है। तो आप जान ले Panchayat Sahayak रेगुलर काम करेगा, इसलिए उसको रेजिडेंस में ही फीड करना इंपॉर्टेंट होता है। एम्प्लॉय में और तरह के मजदूर होंगे, जैसे कि जो कुशल मिस्त्री होते हैं जो आपके यहाँ काम करते हैं, जुड़ाई का काम करते हैं या फिर मजदूरी का जो भी काम करते हैं, उनके एम्प्लॉय में डाला जाएगा, जो कि कभी-कभी उनको भुगतान करना होगा जब काम होगा। लेकिन रेजिडेंस में क्या करते हैं, हम प्रधान को या फिर Panchayat Sahayak को लेते हैं जिनको रेगुलर मानदेय देना होगा, इसलिए हम Panchayat Sahayak को ऑलरेडी रेजिडेंस वाले फील्ड में ही फीड करें तो बेटर होगा। ऐसे में कभी-कभी क्या होता है कि जब वेंडर फीड हो जाता है तो वो कुछ देर के लिए इनिशिएट बोलता है, या फिर भुगतान लग जाता है तो वो कुछ देर के लिए इनिशिएट बोलता है। ऐसे में क्या होता है कि जैसे हम भुगतान लगाते हैं तो pfms पे कुछ देर के लिए पेंडिंग, मतलब लगभग दो से चार घंटे, या डिपेंड करता है कि pfms की साइट किस तरह से उसका सर्वर चल रहा है। ऐसे में कभी-कभी क्या होता है, एक घंटे में भी वो एक्नॉलेज होता है, मतलब एक्सेप्ट कर लेता है, pfms उसको बैंक लेवल पर भेज देता है। कुछ बार क्या होता है कि वो एक्सेप्ट नहीं करता है और काफ़ी देर तक वहां पे पेंडिंग रहता है। ऐसे में कभी-कभी वो चार से छः घंटे भी पेंडिंग, मतलब इनिशिएटेड का ऑप्शन वो रखता है। केसेस में ऐसा भी होता है कि इनिशिएट बता रहा है, इसका मतलब है कि डेबुक क्लोज हुई है और प्रधान या फिर सचिव की डीएससी से वो वेरीफाइड पोर्टल पे नहीं हुई है। ऐसे प्रोसेस में भी कई बार वो इनिशिएट शो करता है। मोस्ट आप जान ले, अगर एक दिन से ज़्यादा आपकी सैलरी वहां पे इनिशिएट बता रही, इसका मतलब है कि या तो फिर कुछ प्रॉब्लम्स है या फिर pfms पोर्टल पे ज़्यादा लोड है। तो आप जान लें वो पेमेंट आपका पहुंचेगा, लेकिन हो सकता है कुछ उसमें टाइम लग जाए। और किसी का वेंडर, मतलब किसी Panchayat Sahayak या किसी की भी जो भी एजेंसी हम वहाँ फीड करते हैं और वो लगातार जो है चौबीस घंटे से ज़्यादा इनिशिएट बता रही है, अगर वेंडर की बात कर रहा हूं मैं, अगर वेंडर इनिशिएट बता रहा है तो इसका मतलब है कि खाते में या तो गलत फीडिंग हुई है या कुछ खाते में प्रॉब्लम है। हम उस जगह पे दूसरे खाते को या फिर अपने उस फीडिंग को रीचेक करवाएं तो वो हमारा जल्दी से अप्रूव हो जाएगा। तो ये चलते हैं, देख लेते हैं कैसे हम देख सकते हैं अपनी सैलरी pfms पोर्टल के माध्यम से।
तो यहाँ पे हम आ गए हैं e Gram swaraj portal पर और सबसे ठीक नीचे हम यहाँ पे जाते हैं रिपोर्ट के सेक्शन पे। रिपोर्ट के सेक्शन में यहाँ पे हम अकाउंट पे क्लिक करते हैं। अकाउंट पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं ऑल इंडिया रिपोर्ट के ऑप्शन में। ये मैं बता रहा हूँ आपको कि बेसिकली किसी भी स्टेट का आप यहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम सत्रह को क्लिक करेंगे, दो हज़ार इक्कीस और बाईस पे क्लिक कर देंगे। ठीक, यहाँ पे हम जाते हैं स्कीम वाइज एक्सपेंडिचर रिपोर्ट पे, यहाँ पे क्लिक करते हैं।
तो बेसिकली हम स्टेट फाइनेंस से भुगतान करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे स्टेट स्पॉन्सर स्कीम पे और ठीक नीचे यहाँ पे हम अपने स्टेट को लेंगे। जैसे कि मैं यूपी से हूँ तो उत्तर प्रदेश यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद स्टेट स्कीम, उसके बाद सेलेक्ट स्कीम का जो ऑप्शन है यहाँ पे हम फिफ्थ लेंगे क्योंकि फिफ्थ से ही राज्य वित्त आयोग और इसी से भुगतान किया जाना है सारे Panchayat Sahayak को। या फिर आप अगर और कोई स्कीम देखना चाहते हो तो यहाँ से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद गेट रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने ये एक वाउचर खुल जाएगा। यहाँ से हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे जहाँ पे लिखा है स्टेट। उसके बाद यहाँ से आप किसी भी ज़िले पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे कि मैं जौनपुर से तो मैं यहाँ पे जौनपुर पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे ढेर सारे जितने भी ब्लॉक होंगे सारे ब्लॉक आ जाएंगे। मैं किसी भी एक ब्लॉक को ले लेता हूँ, जैसे कि हमने यहाँ पे केराकत ब्लॉक को चूज कर लिया हुआ है। अब जैसे इस ब्लॉक पे हमने क्लिक कर दिया तो यहाँ पे सारे गांव आ गए। तो सबसे पहले सबसे ऊपर गांव वाले पे ही मैं क्लिक करके चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पे क्या कंडीशन है। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप रिसिप्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन। तो पेमेंट का ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं और जैसे ही आप क्लिक करें तो आप देख सकते हैं अभी हमें जनवरी का चेक करना है तो हम जनवरी में जाएंगे। जनवरी के ऑप्शन पे यहाँ पे हम इसको क्लिक कर देंगे। तो जैसे जनवरी पे क्लिक करते हैं हमारे साथ देख रहे हैं तो इस गांव में आपको ये छः हज़ार का भुगतान राज्य वित्त आयोग से दिख रहा है। तो हम इस पे क्लिक करके आपको समझा देते हैं कि क्या कैसे होता है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो हेड दिख रहा है मतलब 25, 15, 103 और 75, ये तीन डिजिट आपको दिख रहा है। इसका मतलब है कि ये ये Panchayat Sahayak को भुगतान के लिए है और यहाँ पे आप साफ साफ देख सकते हैं कि मानदेय लिखा गया है और ये नाम भी सकता है। ये जो खाता देख रहे हैं आप, यहाँ पे जो खाता दिख रहा है ये खाता है आपके ग्राम निधि के बैंक अकाउंट का। सो इस खाते को देख करके घबराए नहीं आप, ये खाता आप अपने नाम को देख लीजिए क्योंकि ये खाता जो है ये ग्राम निधि का है। जिस जो आपका pfms का अकाउंट है जहाँ से पैसा कटेगा वो ये खाता है और ये आपके नाम और ये आपके बैलेंस यहाँ पे शो करेंगे।
दोस्तों ये रही कुछ रिपोर्ट कैसे आप देख सकते हैं अपने गांव की अपने pfms पोर्टल से। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करेगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करेगा। जय हिंद, बाय दोस्तों।